गुरुजी राधे राधे। वैसे गुरुजी मेरे बेटे बहुत अच्छे हैं, लेकिन अभी कुछ टाइम पहले, कुछ महीने पहले
राधे राधे। हाँ, क्या हुआ बताइए।
बोली थी, मेरे बेटे ने हमसे कहा कि तुम पापा को अगर आखिरी टाइम जो है बालाजी ना ले आते शायद हमारे साथ होते।
तो बालाजी गए थे आपके पति?
वो बीमार थे तो जी।
बीमार थे,
उन्होंने हमसे कहा कि अगर तुम लेके नहीं जाओगे तो हम अकेले निकल जाएंगे। तो हमने कहा आपकी तबीयत ख़राब है, हम साथ में चलेंगे।
ठीक है।
तो हम लेके बालाजी आए थे। यहाँ पे आने के पंद्रह दिन बाद
उनके क्या चले गए वो?
जी
तो बेटे ने क्या बोला कि बालाजी नहीं ले जाते तो नहीं जाते।
हाँ कहना इतने कमज़ोर थे, तुम बालाजी ले गई थी इसीलिए चले गए थे, चले गए पापा।
कहाँ है आपका बेटा?
आया नहीं है,
तो आप लाते तो हम समझाते उसको। आपको हम समझाएंगे तो आप तो ऑलरेडी सम, समझती हैं। जिसका जितना समय है वो कहीं जाए या ना जाए, समय जितना है उतना ही है, ना उससे एक रत्ती कम है ना एक रत्ती ज़्यादा है। इसलिए बच्चे को ले आना, हम उसको समझा देंगे।
ज़्यादा वो धार्मिक है भी नहीं गुरुजी।
कोई बात नहीं, धार्मिक होना ना होना उससे कोई लेना देना नहीं है। आप तो हमारी बात करा देना, नेक्स्ट जब भी लाना तो हमसे मिला देना, ठीक है?
राधे राधे गुरुजी।
खुश रहिए। और जीवन में कभी ये नहीं सोचना चाहिए कि इनके कारण, जिसका जितना कार्य, कोई किसी को मार नहीं सकता। आप किसी को गोली मार दीजिए। एक कहानी मुझे याद आ गई इस सब्जेक्ट में, सुनाता हूँ। बहुत नाम वाम तो मुझे याद था पर अभी कुछ भी याद नहीं है, कहानी बस याद है। कहाँ की है ये घटना ये भी याद नहीं, पर सत्य है, आप गूगल करेंगे मिल जाएगी। एक व्यक्ति ने एक व्यक्ति को गोली मारी खोपड़ी में, दूर से मारी, तो उसके कान को छूती हुई गोली, पीछे एक पेड़ था नीम का या कुछ का भी, तो वो गोली जाके उस पेड़ में धंस गई, ठीक है, और वो व्यक्ति गिर गया जिसको गोली मारी, चूंकि वो डर गया, डर के गिर गया और गोली जाके लगी पेड़ में। अच्छा, जिसने गोली मारी उसको लगा कि ये मर गया और वो वहां से चला गया, चला गया ना। अब वो तो चला गया और उसने अपने आप को गोली मार ली जिसने उसको मारी थी। उसने अपने आप को गोली इसलिए मार ली कि मैंने इसको मार डाला, अब तो जेल जाऊंगा, तो वो मर गया। समझना, गोली मारने वाला ने अपने आप को मार लिया और समझा कि ये मर गया, जबकि वो मरा नहीं था। अब वो बच गया और गोली जहां मारी थी वो उसी का घर था, उसी का मतलब जो बच गया।
है ना, उसके आंगन में लगा था वो पेड़ जिस पेड़ में गोली धसी हुई थी। इस बात को हो गए बारह साल। बारह साल बाद उस व्यक्ति ने उस पेड़ को कटवाया। किस व्यक्ति ने? जिसको गोली मारी थी तो कान के बगल से निकल के पेड़ पर धस गई थी। उस व्यक्ति ने उस पेड़ को कटवाया बारह साल बाद। और जब कटवाया तो काटने वाले ने कुल्हाड़ी मारी, संयोग से वो कुल्हाड़ी उस गोली में जाके लगी और गोली वहां से निकली और ये साहब वहीं टहल रहे थे, तो वो गोली इनको लगी और ये स्पॉट पे मर गए। मरना उसी गोली से था, पर बारह साल बाद मरना था। तो देखो वो गोली पहले पेड़ में इंतजार करती रही। कहने का अर्थ ये हुआ, हानि लाभ जीवन मरण ईश्वर के अधीन है। जब तुम्हारी मृत्यु होगी तब ही मरोगे, नहीं गोली भी कोई मार दे। क्या हेलीकॉप्टर की दुर्घटना में सारे लोग मर जाते हैं पर एक आध बच जाता है? क्यों बच गया? सारे मरे थे तो वो भी मर जाता, लेकिन नहीं, जिसकी मौत नहीं थी वो नहीं मरा, जिसकी थी। सब ईश्वर के अधीन है। कितना मुझे जीना है ये कौन जानता है? इसलिए हम सब उनके कठपुतली हैं। ये ना सोचें कि वहाँ गए तो ऐसा हो गया, वहाँ ठीक है। आरोप प्रत्यारोप तो फिर लगाते ही हैं, पर इसके लिए हम एक भजन आपको सुनाते हैं कि न देना दोष किस्मत को, विपत्ति तो सब पे आती है। विपत्ति आई राजा दशरथ पे, राम जब जा रहे थे वन को, न देना दोष कैकई को, विपत्ति तो सब पे आती है। किसी को दोष देने से क्या होगा?
और गुरुजी जब आपकी KATHA सुन के इतना उलझन होती, मन करता है बिहारी जी के दर्शन करने आए। अभी हम दिसंबर में भी आए तो उससे पहले भी अक्सर दो तीन महीने में आए जाया करते हैं। तो आस पड़ोस के लोग या जो ही निकट संबंधी समझिए वही कहेंगे पागल हो, अभी पढ़ गई, अभी कल गई थी, अभी परसों गई थी। परसों हमने सपना देखा कि हम बिहारी जी के आसपास टहल रहे हैं, तो आज हम आपके सामने खड़े हो गए। कल हमने फ़ोन किया मम्मी को अपनी कि हम जा रहे हैं, कहें तुम पागल हो गए, पैसे, एक तो छोटी नौकरी करते हैं हम, दो दो बच्चे हैं हमारे, तो कहीं तो ऐसे तो पैसे ही रहते हैं, जाएँ तो पैसे हो जाते हैं। हमने कहा बिहारी जी ने बुलाया है, तो कह नहीं उनसे कह दो कि अब अभी नहीं आएंगे, बाद में आएंगे हम।
कौन बोला ऐसा?
अरे आसपास के लोग सब।
चलो फिर पड़ोसियों के चक्कर में नहीं पड़ना चाहिए। बेचारे पड़ोसी अपना पड़ोसी धर्म निभाते रहते हैं, है ना।
गुरुजी आपसे दीक्षा लेनी है सुबह कितने बजे?
सुबह नौ बजे।
गुरुजी राधे राधे।